Hello friends, welcome to The Point Solution. कैसे हो आप सब? I hope कि आप अच्छे होंगे। तो dfccil के 2023 के रिक्रूटमेंट में हम लोग जो प्रैक्टिस सीरीज स्टार्ट किए थे उसका ये आठवां एपिसोड है। अब तक हम लोग टोटल सात क्लास कर चुके हैं प्रैक्टिस सेट पे। और यहाँ पे मैं बार-बार आपको जैसा कि बता रहा हूँ कि ये आपका सभी ब्रांच के लिए है। पहला जो पेपर है इसका dfccil का, जिसमें history of Indian railway का हम लोग प्रैक्टिस सेट देख रहे थे, जो कि दस नंबर का आपसे पूछा जाएगा, जो सबके लिए कॉमन है। वही दूसरे पेपर में जो चौबीस नंबर का आपसे पूछा जाएगा, ये केवल एग्जीक्यूटिव ऑपरेशंस एंड बीडी के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो प्रैक्टिस सेट है इसमें हो सकता है थोड़ा बहुत आपको बोरिंग टाइप के क्वेश्चंस देखने को मिले, बट ठीक है, अगर नहीं अच्छा लगेगा तो छोड़कर चले जाना। लेकिन मैं तो कहता हूँ कि जो भी आपको चीज़ें मिले वो आप एक बार नोट करा करिए, ठीक है। उसका एक नोट्स बना लीजिए, उस पर अगर आप उसको लिखते रहोगे तो लास्ट में आपको इसका फ़ायदा दिखेगा। तो चलिए फिर इंट्रो तो मैं काफ़ी हर एक वीडियो में करता रहा हूँ, तो मूव करते हैं हम लोग सीधा क्वेश्चंस की तरफ। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है वो आपके सामने है कि मई 2022 में राजस्थान के जोधपुर में निम्न में से किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर कर दिया गया है। तो कौन सा रेलवे स्टेशन है जिसका नाम बदल करके महेश नगर कर दिया गया? तो ऑप्शंस आपके सामने है पाली मारवाड़, भगत की कोठी, मियो का बारा या फिर बासनी। तो इनमें से कौन सा रेलवे स्टेशन था जिसका नाम बदल करके महेश नगर कर दिया गया? तो जो करेक्ट आंसर है आपका मियो का बारा, ठीक है। तो ये जो मियो का बारा, इसको मियो का बाड़ा वैसे बोलते हैं, ठीक है, मियो का बाड़ा रेलवे स्टेशन पहले बोला जाता था। एक्चुअली इसी नाम से वहाँ पे क्या था, गांव था, ठीक है, गांव था। तो उस गांव के लोग, लोगों का कहना था कि भाई यहाँ पे जो भी हमारे यहाँ रिश्ते आते हैं, क्योंकि ऐसा न्यूज़ में बताया गया है कि यहाँ पे जो भी रिश्ते वगैरह आते हैं, लोग सोचते हैं कि ये मुसलमानों का गांव है, ठीक है। हिंदू मुसलमान कॉन्सेप्ट आप जानते ही हो, इंडिया में कितना एक सेंसिटिव मुद्दा है ये, इसमें आप नहीं पढ़ो इस पचड़े में तो बेटर है, ठीक है। तो यहाँ पे लोगों का कहना था कि लोग बोलते हैं ये मुसलमानों का गाँव है, इस वजह से यहाँ पे रिश्ते वगैरह नहीं आते थे। तो उन्होंने सिफारिश किया, तो 2018 में जाकर के इसका नाम चेंज हो गया और यहीं महेश नगर कर दिया गया, ठीक है। बट जो रेलवे स्टेशन वहाँ पे था उसका नाम चेंज नहीं हुआ था उस टाइम पे, 2018 की ये बात है, ठीक। तो क्या हुआ कि इस पर भी लोगों ने अपील की इसको भी चेंज करने का, लेकिन ये जाकर के मई 2022 में, ठीक है, 2 मई की बात है जब इसमें मोहर ठप्पा लगा, तो 2 मई 2022 को जाकर के ये जो रेलवे स्टेशन था मियो का बाड़ा, इसका नाम बदल करके महेश नगर कर दिया गया, ठीक है, Mahesh Nagar railway station. So third option यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, आस्था विशेष पर्यटक ट्रेन गांधी दर्शन को डैश स्टेशन से शुरू किया गया। तो देखिए आस्था स्पेशल टूरिस्ट ट्रेन की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है, आस्था स्पेशल टूरिस्ट ट्रेन जो कि गांधी दर्शन के लिए किस स्टेशन से शुरू किया गया है? तो ऑप्शंस आपके सामने है साबरमती, सूरत, भावनगर या फिर गांधीनगर। तो ये देखिए क्वेश्चन मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताया था कि आईआरसीटीसी की तरफ से, ठीक है, आईआरसीटीसी की तरफ से काफ़ी सारी ऐसे ट्रेनें या फिर कह सकते हो आप पैकेजेस दिए गए हैं टूर के, ठीक है, जिससे आप लोग कई जगह पे तीर्थ यात्राओं पे, धार्मिक स्थलों पे सफ़र कर सकते हो। तो उन्हीं में से एक है आस्था विशेष पर्यटक ट्रेन या फिर आस्था स्पेशल टूरिस्ट ट्रेन, जो कि गांधी दर्शन के लिए कहाँ से शुरू किया गया? तो ये आपका शुरू किया गया, जैसा कि नाम ही गांधी दर्शन से है, तो साबरमती से स्टार्ट किया गया है। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम बात करें अहमदाबाद गुजरात के मुख्यमंत्री उस टाइम पे विजय रूपाणी थे, उन्होंने ऐतिहासिक साबरमती आश्रम की स्थापना के शताब्दी वर्ष के अवसर पर, ठीक है, जब 100 वर्ष पूरा होता है तो उसी के अवसर पर 17 जून को साबरमती रेलवे स्टेशन पर Gandhi Darshan Aastha special tourist train को हरी झंडी दिखाई, ठीक है। बाकी अगर हम बात करें तो Indian railway catering and tourism corporation जो कि आईआरसीटीसी है और गुजरात सरकार दोनों ने मिल करके, ठीक है, गुजरात सरकार के जो पर्यटन विभाग है उनके द्वारा ये संयुक्त रूप से चलाई गई थी, राइट। ये साबरमती आश्रम से चलाई गई थी। तो ये बस आपको याद रखना है कहाँ से स्टार्टिंग हुई थी, साबरमती से। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि Indian railway की दूसरी डबल डेकर उदय, जिसको उत्कर्ष डबल डेकर वातानुकूलित यात्री एक्सप्रेस भी बोलते हैं, ये किसके बीच चली थी? तो ये देखिए क्वेश्चन जो आपका प्रीवियस ईयर में पूछा गया था और ये पहले वाले ट्रेन के लिए पूछा गया था, क्योंकि ये जो उदय एक्सप्रेस है इस नाम से दो ट्रेनें हैं, ठीक है, इसी नाम से, और इसमें से जो पहली ट्रेन थी वो आपसे पूछा गया था प्रीवियस ईयर में। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि दूसरी जो डबल डेकर है वो कहाँ से कहाँ तक चली थी, तो दिल्ली से मुंबई या फिर लखनऊ से दिल्ली या फिर विशाखापत्तनम से विजयवाड़ा या फिर वारंगल से हैदराबाद। तो ये आपका चली थी विशाखापट्टनम से विजयवाड़ा, ठीक है। सो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। तो 2019 में ये चली थी, ठीक है, 2019 में। तो यहाँ पे आपका विशाखापत्तनम से विजयवाड़ा करेक्ट हो जाएगा। एक्चुअली ये जो ट्रेन है उदय एक्सप्रेस, जिसको हम लोग उत्कर्ष डबल डेकर वातानुकूलित यात्री express air conditioned passenger train बोलते हैं, ये पूरी तरह से double decker AC chair car ट्रेनें हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, डबल डेकर का मतलब कि आपको नीचे और ऊपर दोनों बैठने को मिलेगा, ठीक है, देखने को मिलेगा। यहाँ पे चेयर कार है, एक्चुअली इसमें सोने की व्यवस्था नहीं है, फुल्ली एयर कंडीशंस हर जगह पे इसमें आपको चेयर कार देखने को मिलेंगी, नीचे भी ऊपर भी, ठीक है। तो इस वजह से ये एक double decker AC chair car train है जो कि भारतीय रेलवे द्वारा डिजाइन किया गया है। और अगर हम बात करें तो जो पहली इसकी सेवा थी वो 10 जून 2018 को कोयम्बटूर जंक्शन से बेंगलोर, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। तो पहली जो सेवा थी 10 जून आपको याद रखना है, जितने डेट दिखते जाए उसको आप कहीं ना कहीं नोट करते रहा करिए, ठीक है। तो 10 जून 2018 ये आपको याद होना चाहिए। कहाँ से कहाँ, तो कोयम्बटूर जंक्शन से बेंगलोर के बीच चली थी पहली वाली। और वहीं अगर हम बात करें दूसरी जो सेवा थी तो ये 26 सितंबर 2019, ठीक है, इसको भी आप जरूर लिखिए, 26 सितंबर 2019 की बात है, ये विशाखापट्टनम से विजयवाड़ा के बीच शुरू की गई थी, ठीक है। तो बस ये इतना चीज़ आपको याद होना चाहिए। तो विशाखापट्टनम से विजयवाड़ा इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस राज्य का अधिकतम क्षेत्र पश्चिमी डीएफसी के अंतर्गत आता है? तो देखिए मैंने कल ही आपसे बोला था कि इस टाइप के काफ़ी सारे क्वेश्चन मैं कराऊंगा, ठीक है, जिससे कि आपको ये आपके रगों में बस जाए कि dfccil से रिलेटेड जितने भी हैं, जैसे यहाँ पे डब्ल्यू डी एफ सी का पूछ रहा है, ठीक है, डब्ल्यू डी एफ सी के बारे में पूछ रहा है कि किस राज्य का अधिकतम क्षेत्र इस डब्ल्यू डी एफ सी में आता है। मैंने कल ही बोला था कि एक तो जितना टोटल रूट लेंथ है वो आपको याद रखना है, टोटल 1506 जैसे कि रूट लेंथ है वो, और किस राज्य से कितना कितना रूट लेंथ होकर के ये गुजर रहा है, ठीक है, और किसमें सबसे ज़्यादा है, किसमें सबसे कम है, ये सब चीज़ें जानने के लिए आप एक बार मैप का ज़रूर यहाँ पे सहारा लीजिए, ताकि जिससे आपको ये और भी ईजी लगे। सबसे पहली बात तो जो वेस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर है उसकी जो टोटल रूट लेंथ है ये आपको याद रखना है 1506 किलोमीटर। जो ताज़ा अपडेट है वो मैं बता रहा हूँ, इससे पहले 1504 आपको देखने को मिल रहा होगा, लेकिन 1506 अभी तक आपको जो रिसेंटली अपडेटेड डाटा है वो। और ये कहाँ से कहाँ तक है, तो उत्तर प्रदेश के दादरी से जवाहरलाल नेहरू पोर्ट टर्मिनस महाराष्ट्र तक गया हुआ है। और अगर हम बात करें तो यूपी में आप देख सकते हो सबसे कम 19 किलोमीटर और सबसे अधिक राजस्थान में पाँच सौ सड़सठ किलोमीटर, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि सेकंड जो ऑप्शन है आपका राजस्थान, वो करेक्ट हो जाएगा कि किस राज्य का अधिकतम क्षेत्र पश्चिमी डीएफसी के अंतर्गत आता है, तो आप राजस्थान पे टिक मारोगे। वहीं अगर पूछा होता कि सबसे कम कहाँ पे आता है तो आपका यूपी हो जाता, ठीक है। बाकी अदर भी जो डाटा है वो भी आपको याद रखना है। सिंपली आप इसको एक बार रीडिंग मारते रहिए, जब जब भी आप इसको देखिए कि 19 किलोमीटर यूपी में, 177 किलोमीटर हरियाणा में है और राजस्थान में पाँच सौ सड़सठ है, जस्ट उससे दो ही किलोमीटर कम पाँच सौ पैंसठ किलोमीटर गुजरात में है, फिर महाराष्ट्र में एक सौ अड़सठ किलोमीटर, ठीक है। और मैप से आप देखे रहोगे तो ये पता रहेगा कि किस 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 राज्य से ये गुजर सकता है, ठीक है। और वहीं पे अगर हम बात करें ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर की, तो यहाँ पे तेरह सौ सैंतीस किलोमीटर बन चुका है, पाँच सौ अड़तीस किलोमीटर अंडर कंस्ट्रक्शन है अभी भी, ठीक है। आप देख सकते हो ये आपका लुधियाना से लेकर के दानकुनी, ठीक है, वेस्ट बंगाल तक फैला हुआ है। और इसकी जो टोटल रूट लेंथ है मैंने आपको बताया था यहाँ पे कि 1875 अब आपको याद रखना है यहाँ पर अगर आप इसको कैलकुलेट करते हो। और वहीं पे अगर हम बात करें तो सबसे कम हरियाणा में और सबसे अधिक यूपी में यहाँ पे है, ठीक है। यूपी में आप देख सकते हो सबसे अधिक है एक हज़ार अठहत्तर किलोमीटर, ठीक है। तो एक हज़ार अठहत्तर किलोमीटर आपको याद रखना है और सबसे कम बहत्तर किलोमीटर आपका हरियाणा में है, तो ये आपको याद रखना है। बाकी जितने हैं वेस्ट बंगाल में 203 है, ठीक है, और झारखंड में आप देख सकते हो एक सौ पचानवे और बिहार में दो सौ उनतालीस और पंजाब में अट्ठासी किलोमीटर। तो ये सब चीज़ें बस आप जस्ट एक बार पढ़ लीजिए, ठीक है, आपको हो सकता है वहाँ पे स्ट्राइक कर जाएगा। तो ठीक है, बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, रेलवे बोर्ड की एक कार्य योजना के अनुसार किसकी 150वीं जयंती को रेलवे द्वारा सामुदायिक दिवस के रूप में मनाया जाएगा? तो सामुदायिक दिवस इसका मतलब यहाँ पे होता है कम्युनिटी, कम्युनिटी डे, ठीक है, कम्युनिटी डे। कहीं कहीं पे कुछ ज़्यादा हिंदी हो जा रहा है तो उसको इंग्लिश में जान लीजिए कि कम्युनिटी डे बोलते हैं, सामुदायिक दिवस। तो किसकी 150वीं जयंती को कम्युनिटी डे सामुदायिक दिवस के रूप में मनाया जाएगा, वो भी रेलवे के द्वारा, ठीक है। तो महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, मदर टेरेसा या फिर स्वामी विवेकानंद। तो महात्मा गांधी की 150वीं जयंती को कम्युनिटी डे के रूप में मनाया जाएगा, वो भी रेलवे के द्वारा, ठीक है। अगर हम बात करें यहाँ पे तो रेलवे बोर्ड की एक कार्य योजना के अनुसार रेलवे महात्मा गांधी की 150वीं जयंती को सामुदायिक दिवस के रूप में मनाए, मनाएगा या फिर कम्युनिटी डे के रूप में मनाएगा। और ये आपका 2 अक्टूबर, ठीक है, 2 अक्टूबर 2019 को, 2019 को 150वीं जयंती मनाई गई महात्मा गांधी की। उस दिन रेलवे बोर्ड ने तय किया कि अब से इस दिन को हम लोग सामुदायिक दिवस कम्युनिटी डे के रूप में मनाएंगे। और यहाँ पे एक विशेष प्रदर्शनी भी आयोजित की जाएगी जिसका नाम होगा मोहनदास से महात्मा तक, ठीक है। मोहनदास से महात्मा तक इस प्रदर्शनी का नाम होगा। और पटरियों से सटे रेलवे की ज़मीन पर खासकर मेट्रो क्षेत्रों के आसपास 150 छोटी नर्सरी स्थापित की जाएंगी, मतलब छोटे छोटे पौधे लगाए जाएंगे, ठीक है। तो ये आपका महात्मा गांधी की एक सौ पचासवीं जयंती को सामुदायिक दिवस के रूप में मनाया जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, C R I S CRIS, CRIS द्वारा विकसित सॉफ्टवेयर का नाम क्या है जो रेल मंत्री को पूर्ण रेल नेटवर्क पर नज़र रखने में मदद करेगा? तो ये क्वेश्चन शायद प्रीवियस ईयर में पूछा गया था या मैंने कराया है कहीं ना कहीं पे। तो ये आपका जो क्रिस सॉफ्टवेयर है, पहली बात तो ये जो क्रिस है सी आर आई एस, इसका जो फुल फॉर्म है वो क्या है हमारा, centre centre for railway centre for railway information system, ठीक है, इंफॉर्मेशन सिस्टम। तो जो centre for railway information system है, इसने एक सॉफ्टवेयर विकसित किया जिसका नाम क्या है और ये रेल मंत्री को पूरे रेलवे नेटवर्क पर नज़र रखने में मदद करता है। तो यू टी एस, ई दृष्टि, पर्यटक प्रदर्शक रेलवे सिस्टम या फिर एक्सप्रेस ऑनलाइन। तो इस सॉफ्टवेयर का नाम है ई दृष्टि, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। एक्चुअली ये जो सॉफ्टवेयर है ये कई सारी जो कंपनियां हैं, जैसे आपका dfccil ही हो गया, ठीक है, dfccil ही हो गया, उसके बाद आपका आ, ऐसे ही R I T T S RITES हो गया, ऐसे ही करके जो मैंने आपको बताया था इरकॉन हो गया, ठीक है, इरकॉन हो गया। और भी जितनी सारी वेबसाइट है, जैसे जितने जोन हैं उनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो सब, उनका एक्सेस इस ई दृष्टि को प्राप्त है, जिससे क्या होगा कि जो रेल मंत्री होंगे वो अपने यहाँ बैठे बैठे इनकी पंक्चुअलिटी, ट्रेन की जो टाइमिंग वगैरह है कि कहीं लेट है या फिर क्या है, या माल ढुलाई की जो कमाई है, पिछले दिन की क्या कमाई है, आज की क्या कमाई है, उनका कंपेरिजन कर सकेंगे। और वहीं पे जितने भी सारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं, ठीक है, जितने भी सारे प्रोजेक्ट चाहे वो किसी भी जोन में चल रहे हो या फिर कोई भी कंपनी के साथ जिसके साथ इसका साझा हुआ है, उस पर जो प्रोजेक्ट चल रहा है उसकी निगरानी वो यहीं ई दृष्टि पोर्टल पे ही कर सकते हैं, ठीक है। या फिर जनता की शिकायतें हों तो वो भी इस पर सुनी जा सकती हैं, क्योंकि जितनी भी कंपनियां हैं ना, जैसे I R C T C हो गया, I R C T C, इनका एक्सेस प्राप्त है ई दृष्टि को, ठीक है। तो ये इस ऐप से या फिर इस सॉफ्टवेयर से ये सारी की सारी जानकारियाँ उसी ऐप पे मिल जाएंगी और वहीं से ये सबकी क्लास लगा सकते हैं, ठीक है। तो I R C T C की रसोई की निगरानी भी, ठीक है, रसोई की निगरानी भी इस ऐप से की जा सकती है। तो काफ़ी सारी सुविधाएं हैं। बाकी बात करें तो इस सॉफ्टवेयर को देखिए 29 नवंबर 2018 को लॉन्च किया गया था, ठीक है। ये भी आपको बस याद रखना है कि जो ई दृष्टि पोर्टल है उनतीस नवंबर, ठीक है, उनतीस नवंबर 2018 को इसको लॉन्च किया गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है कि भारतीय रेलवे का क्षेत्रीय क्षेत्रों यानी कि जोनों में संगठन किस वर्ष शुरू हुआ था? तो यहाँ पे Indian railway के ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पूछ रहा है, ठीक है।
ऑर्गेनाइजेशन की अगर हम बात करें तो ये किस वर्ष स्टार्ट हुआ था? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन है उन्नीस सौ पचास, इक्यावन या उन्नीस सौ बावन या फिर उन्नीस सौ तिरपन। तो स्वतंत्रता के बाद ये की चुनौती थी कि Indian railway को जोन्स में डिवाइड किया जाए ताकि ये अच्छे और सुचारू ढंग से चल सके। तो इसको ऑर्गेनाइज किया गया था 1951 में, ठीक है। स्टार्टिंग में आप देखोगे तो केवल तीन जोन थे आपके, कौन कौन से? तो यहाँ पे आपके दक्षिण रेलवे, मध्य रेलवे, पश्चिम रेलवे, मतलब कि एक साउदर्न रेलवे, एक आपका सेंट्रल रेलवे और एक आपका वेस्टर्न रेलवे। इन तीन जोनों में इसको डिवाइड किया गया था। पहला जो रेलवे जोन स्थापित किया गया था वो 14 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन आपको याद रखना है, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यावन में तो तीनों किए गए थे, लेकिन ये आपका 14 अप्रैल, ये आपको याद रखना है, ठीक है, 14 अप्रैल को। उसके बाद कुछ महीने बाद 5 नवंबर को दो और जोन अस्तित्व में आए, जिसमें एक आपका सेंट्रल रेलवे और एक आपका वेस्टर्न रेलवे था, ठीक है। तो स्टार्टिंग में तीन ही जोन आपके थे। उसके बाद उन्नीस सौ बावन में हालांकि तीन जोन और आ गए थे, बट उन्नीस सौ इक्यावन की बात करें जब इसका ऑर्गेनाइजेशन हुआ तो तीन जोन बनाए गए थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि सौर ऊर्जा चालित मिनी ट्रेन का उद्घाटन किसने किया? तो सौर ऊर्जा से चलने वाले एक मिनी ट्रेन का उद्घाटन किसने किया? नरेंद्र मोदी, पिनाराई विजयन, एम एम मणि या फिर अमित शाह। तो यहाँ पे किसने किया था? नहीं, ये गलती मत करिएगा आप कि हर एक ट्रेन का उद्घाटन या फिर हरी झंडी यहाँ पे अपने प्राइम मिनिस्टर ही दिखाते हैं, ऐसा विपक्ष वाले बोलते हैं। बट यहाँ पे ये जो सौर ऊर्जा चालित मिनी ट्रेन है, इसका जो उद्घाटन किया था वो पिनाराई विजयन ने किया था, ठीक है। सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। केरल के मुख्यमंत्री हैं, ठीक है। इन्होंने अगर हम बात करें तो ये रही आपकी मिनी ट्रेन वो जो कि सौर ऊर्जा संचालित है। तो ये भारत की अपनी तरह की एक पहली सौर ऊर्जा से चलने वाली छोटी ट्रेन है। इसका उद्घाटन केरल की वेल्ली टूरिस्ट विलेज में किया गया, ठीक है। ये याद रखना है कि वेल्ली टूरिस्ट विलेज में इसका उद्घाटन किया गया, जो कि मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन द्वारा किया गया था। ट्रेन जो विशेष रूप से बच्चों के लिए एक आकर्षण का केंद्र होगा, पूरी तरह से 60 करोड़ रुपए की लागत वाली परियोजना का एक हिस्सा है, जो मनोरम स्थल पर सुविधाओं को अंतर्राष्ट्रीय मानकों तक बढ़ाने के लिए उठाए गए हैं, ठीक है। ये 2020 में किया गया था, 2020 में। और अगर हम बात करें तो यह तीन बोगियों वाली ट्रेन होगी, जिसमें एक समय में लगभग 45 लोग यात्रा कर सकेंगे और 2.5 किलोमीटर दूरी तय करेगी। यह ट्रेन एक सुरंग स्टेशन और टिकट कार्यालय सहित पूरी तरह से रेल प्रणाली की सभी विशेषताओं से सुसज्जित है। और अगर हम बात करें तो पर्यावरण के अनुकूल सौर ऊर्जा से चलने वाला 2.5 किलोमीटर छोटा रेलवे ट्रैक यात्रियों को प्रकृति की सुंदरता का आनंद लेने में सक्षम बनाएगा। 10 करोड़ रुपए की यह परियोजना देश में अपनी तरह की एक पहली योजना है। तो ये आपका मिनी ट्रेन रहा, जिसकी शुरुआत या उद्घाटन कह सकते हैं पिनाराई विजयन ने किया, जो केरल के मुख्यमंत्री हैं। अगला क्वेश्चन कि बिलासपुर डैश रेलवे का क्षेत्रीय मुख्यालय है। तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, अब तक तो आपको ये पता चल चुका होगा, जोन वगैरह तो आपने कंप्लीट कर ही लिया होगा। मैंने एक वीडियो में इसको अलग से मैप के थ्रू बताया है कि कैसे आप इनको याद रख सकते हो। मैं यहाँ पे बिलासपुर पूछ रहा हूँ कि किस रेलवे का क्षेत्रीय मुख्यालय हेडक्वार्टर है। तो अगर आपको मैप पता होगा कि मैप में बिलासपुर किस साइड लगभग पड़ेगा, ठीक है, तो पहली बात तो ये है कि ये आपका नॉर्थ हो गया, ये आपका साउथ हो गया, ये इधर आपका वेस्ट हो गया, ठीक है, और ये आपका ईस्ट हो गया। तो अब यहाँ पे बिलासपुर अगर आप देखो तो चौदहवें नंबर पे आपको दिख तो नहीं रहा होगा, लेकिन मुझे तो दिख रहा है ना, तो चौदहवें नंबर पे यहाँ पे बिलासपुर है, ठीक है। और अगर आप देखो तो ये साउथ है और ये ईस्ट है, ठीक है। तो ईस्ट का तो इधर लगभग हो गया, ठीक है। ईस्ट का ईस्टर्न रेलवे का जैसे हेडक्वार्टर कोलकाता है, और ये साउदर्न हो गया जिसका हेडक्वार्टर चेन्नई है, आप यहाँ देख भी सकते हो, ठीक है। साउदर्न रेलवे का तो चेन्नई है, लेकिन अब इसके सेंट यहाँ पे आ जाइए, साउथ और ईस्ट के कोने में साउथ ईस्ट अगर आप मिलाओगे तो ये आ जाएगा एरिया, और उसमें भी ये सेंट्रल पूछ रहा है, ठीक है। तो मान लीजिए अगर ये इंडिया का मैप है और यहाँ पे ये मध्य प्रदेश है मिड में, तो ये आपका साउथ और क्या हो गया, ईस्ट हो गया, ठीक है। साउथ ईस्ट वाला कोना ये हो गया। तो अब इसके भी अगर आप सेंटर में जाओगे तो यहाँ पे आपको बिलासपुर दिख जाएगा, ठीक है। तो इससे भी आप गेस कर सकते हो कि कौन सा रेलवे जोन का ये मुख्यालय होगा जो बिलासपुर है। तो ये आपका हो गया दक्षिण, ये आपका हो गया पूर्व, और ये आपका हो गया उसके मध्य में। तो ये आपका हो गया दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे, ठीक है। दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का ये मुख्यालय है। आप कहीं ऐसा मत सोच लीजिए कि दक्षिण पूर्वी रेलवे का है, क्योंकि साउथ ईस्टर्न रेलवे का मुख्यालय क्या है, कोलकाता है। कोलकाता वैसे भी तीन तीन रेलवे का मुख्यालय है, आपको पता होगा। एक, एक तो मेट्रो का, एक साउथ ईस्टर्न का, एक आपका ईस्टर्न रेलवे का। तो तीन तीन रेलवे का मुख्यालय कोलकाता ही है। कुछ कुछ ऐसे भी हैं जो कि आपको कंफ्यूज कर देंगे, जैसे वेस्टर्न रेलवे का जो मुख्यालय है वो इधर कहीं गुजरात साइड में होना चाहिए था, क्योंकि वेस्ट में तो वहीं पड़ रहा है और एक अच्छी अच्छा स्टेट भी है, ठीक है। बट इसका जो मुख्यालय है वेस्टर्न रेलवे का, वो आपका कहाँ पे है, मुंबई के चर्च गेट में है, मुंबई में है, ठीक है। तो कुछ कुछ ऐसे हैं जो कंफ्यूज कर सकते हैं, बाकी सारे तो ठीक ही हैं। जैसे नॉर्दर्न रेलवे का आप दिल्ली में देखोगे, ठीक है। और वहीं पे अगर हम बात करें साउदर्न रेलवे का तो आप चेन्नई में देख सकते हो, ईस्टर्न रेलवे का कोलकाता में देख सकते हो। तो काफ़ी ऐसे हैं जिनको आप मैप के थ्रू ही याद कर सकते हो। सेंट्रल रेलवे थोड़ा सा है कि मध्य प्रदेश में पड़ना चाहिए था, क्योंकि सेंटर तो भाई मध्य प्रदेश अपना है, बट इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है, ठीक है, मुंबई में। और ईस्टर्न रेलवे का मैंने बताया आपको कोलकाता में है। दक्षिण पश्चिम रेलवे, मतलब कि आप यहाँ पे देखिए दक्षिण पश्चिम रेलवे का आप साउथ में आ जाइए और वेस्ट में आ जाइए, और अगर आप वहाँ पे आते हो तो साउथ ये हो गया, वेस्ट ये हो गया, तो इसके इधर हो गया साउथ वेस्ट लगभग, ठीक है। तो ये आपका देख सकते हो, ये आपका पड़ेगा हुबली में, ठीक है। साउथ वेस्टर्न रेलवे का जो है हेडक्वार्टर वो कहाँ पड़ेगा आपका, हुबली में, ठीक है, हुबली में। इस तरीके से आप मैप के थ्रू भी याद कर सकते हो, मैंने एक अलग से वीडियो में इसको बताया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन देश की पहली रैपिड ट्रांजिट लाइन है। तो पहली रैपिड ट्रांजिट लाइन के बारे में बात करी जा रही है। तो रैपिड ट्रांजिट लाइन का सीधा जो रिश्ता नाता होता है वो मेट्रो से होता है, ठीक है। मेट्रो से अगर हम बात करें तो जो भूमिगत रेलवे होते हैं उनको रैपिड ट्रांजिट लाइन बोला जाता है, और ये अधिकतर आप देखोगे तो जो अर्बन एरियाज होते हैं वहीं पे होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पूछ रहा है कौन देश की पहली रैपिड ट्रांजिट लाइन है। तो मेट्रो की जब भी बात आएगी तो मैंने बोला था यहाँ पे कोलकाता उसमें सबसे आगे होगा, तो ऑब्वियसली कोलकाता में इसकी स्टार्टिंग हुई थी पहली रैपिड ट्रांजिट लाइन की। तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या है, करेक्ट है। अगर हम बात करें तो कोलकाता मेट्रो देश की पहली रैपिड ट्रांजिट लाइन है। इसने 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को अपना संचालन शुरू किया था, ये मैंने कई बार आपको बताया है। तो उन्नीस सौ चौरासी आई होप कि आपको याद रहेगा, उन्नीस सौ चौरासी, ठीक है, 24 अक्टूबर उन्नीस को ये अपनी आ, अपना संचालन शुरू करता है। और ये आपका सेवनटीन्थ जोन, ठीक है, सेवनटीन्थ जोन बना था मेट्रो, क्योंकि मेट्रो को भी उसमें शामिल किया गया रेलवे जोन्स में, तो ये सेवनटीन्थ था। एटीन्थ जो कि सबसे न्यूएस्ट जोन है वो आपको पता होगा कि साउथ कोस्ट रेलवे है, ठीक है, साउथ कोस्ट रेलवे ये आपका इसका जिसका हेडक्वार्टर विशाखापट्टनम में है, तो ये आपका सबसे न्यूएस्ट जोन है साउथ कोस्ट रेलवे। और सत्रहवां आपका मेट्रो रेलवे। इसकी दो संचा, संचालन लाइनें हैं, दक्षिणेश्वर से कवि सुभाष और साल्ट लेक सेक्टर we से फूल बगान, ठीक है। ये एक्चुअली क्या है कि यहाँ पे दो लाइनें हैं, ठीक है, इनके ये डिवीजन्स में नहीं कैलकुलेट किए जाते हैं, ये इनकी दो लाइनें हैं मेट्रो रेलवे के, ठीक है। और इसका जो जोन है मेट्रो रेलवे का वो कोलकाता में है, आपको पता है। तो अगला क्वेश्चन, तो अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि कोलकाता मेट्रो रेलवे कितने मेट्रो लाइनों का परिचालन किया जाता है यहाँ पे, या कितने मेट्रो रेलवे लाइनों का परिचालन करती है कोलकाता मेट्रो। तो ये जस्ट पिछला ही क्वेश्चन हमारा हो गया। पिछले क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था कि ये दो रेलवे लाइनों का परिचालन करती है, लाइन वन और लाइन टू। यहाँ पे जो दो रेलवे लाइन है यहाँ पे मेट्रो के, वो एक आपका है दक्षिणेश्वर से कवि सुभाष और साल्ट लेक सेक्टर we से फूल बगान। तो ये दो मेट्रो रेलवे लाइनों का परिचालन करती है। सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो गया, ये तो वैसे ही क्वेश्चन आ गया। अगला जो क्वेश्चन हमारा, डैश ड्रोन कैमरा प्रयोग करने वाला पहला जोनल रेलवे है। तो जो यहाँ पे कह रहा है कौन सा रेलवे जोनल है जो ड्रोन कैमरा प्रयोग करने वाला पहला जोनल बन गया है। तो पश्चिम मध्य रेलवे क्षेत्र, उत्तर मध्य रेलवे क्षेत्र, पूर्वी या फिर दक्षिण मध्य रेलवे क्षेत्र। तो देखिए वैसे तो यहाँ पे जो ड्रोन का यूज है वो अब हर रेलवे जोन पे होगा, ठीक है, बट जो पहला यहाँ पे जोन बना है वो आपका है पश्चिम मध्य रेलवे, ठीक है। जबलपुर रेलवे स्टेशन पे इसको लगाया गया। देखिए पश्चिम मध्य की बात करी जा रही है तो आप वेस्ट में चली जा चले आइए, ठीक है, नॉर्थ साउथ और ईस्ट, और यहाँ पे ये वेस्ट में आ गए और ये आपका सेंटर हुआ। और वेस्ट के भी सेंटर में अगर आप आओगे तो यहाँ पे आप देखोगे तो वेस्ट सेंट्रल रेलवे जो कि जबलपुर में इसका हेडक्वार्टर है, तो सबसे पहले यहाँ पे यूज किया गया है, ठीक है। तो आपका पश्चिम मध्य रेलवे क्षेत्र ऐसा हो गया जो ड्रोन कैमरा का यूज करने वाला पहला जोनल रेलवे बन गया, ठीक है। उत्तर मध्य रेलवे की बात करेंगे तो नॉर्थ, ठीक है, नॉर्थ नॉर्थ सेंट्रल की बात कर रहा है, नॉर्थ का न्यू दिल्ली हो गया, लेकिन सेंटर में अगर आप आओगे नॉर्थ के तो यहाँ पे आप देखोगे तो आपको मिल जाएगा इलाहाबाद, ठीक है। तो इसका जो आपका हेडक्वार्टर है वो आपका कहाँ पे है, इलाहाबाद में। और पूर्वी रेलवे क्षेत्र जो आपका है ईस्टर्न रेलवे, वो आपका कोलकाता हो गया, ईस्ट में आप आ जाइए। और दक्षिण मध्य रेलवे साउथ में आ जाइए, साउथ सेंट्रल कह रहा है तो साउथ का तो चेन्नई हो गया, और साउथ के भी अगर सेंटर में आप आओगे तो इधर कहीं बीच में तो साउथ सेंट्रल का हो जाएगा सिकंदराबाद, ठीक है। तो ये जोन्स तो मैं आपको ऐसे ही रटवा दूंगा, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा रेलवे स्टेशन भारत का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन माना जाता है? तो ये क्वेश्चन देखिए मैं कई जगह पे आपको बताया हूँ, मैंने क्वेश्चन आपसे इसे पूछा भी है कम्युनिटी टैब में कि कौन सा रेलवे स्टेशन है जो भारत का सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन माना जाता है। वहाँ पे मैंने गोरखपुर भी ऑप्शन दिया तो कई सारे स्टूडेंट गोरखपुर ही मार दिए हैं। तो सबसे बड़ा जो रेलवे जंक्शन माना जाता है वो मथुरा है, ठीक है। ये ऐसा क्यों माना जाता है? जंक्शन का देखिए मतलब ही होता है कि कई सारे रूट से आकर के एक ही जगह पर जब ट्रेनें मिलती हों, ठीक है, उसके बाद फिर अगले अपना जिधर भी जाना होता है उनको जाती हैं, तो उसी को हम जंक्शन बोलते हैं। तो उस मामले में ये पूछ रहा है कि कौन सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन है, तो वो मथुरा का है, क्योंकि यहाँ पे सात अलग अलग रूट हैं, ठीक है, सात अलग अलग रूट हैं जिससे ट्रेनें आती हैं और सात अलग अलग रूट्स पे जाती हैं, ठीक है। और यहाँ पे हालांकि दस ही प्लेटफॉर्म है, बट सात अलग अलग रूट होने की वजह से सबसे बड़ा जो रेलवे जंक्शन है मथुरा को माना जाता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। और भी मैंने काफ़ी चीज़ें आपको बताई कि डी डी यू जो दीनदयाल उपाध्याय पहले मुगल सराय नाम से जाना जाता था, ये सबसे बड़ा रेलवे मार्शलिंग यार्ड है। और यहाँ पे हुबली, ठीक है, हुबली जो है ये आपका सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म यहाँ का हो गया है, ठीक है, सबसे बड़ा रेलवे प्लेटफॉर्म। इस तरीके से ये आपका मथुरा सबसे बड़ा रेलवे जंक्शन के मामले में हो गया, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि भारत का पहला निजी तौर पर चलने वाला रेलवे स्टेशन किस राज्य में है। तो जैसा कि आप जानते हो कि Indian railway का भी प्राइवेटाइज प्राइवेटाइजेशन स्टार्ट हो गया है, तो उस तरीके से यहाँ पे आपको पहला प्राइवेट रेलवे स्टेशन देखने को मिल रहा है, वो किस राज्य में है? मध्य प्रदेश, झारखंड, राजस्थान या फिर कर्नाटक। तो ये आपका है मध्य प्रदेश में, ठीक है, भोपाल शहर में अगर हम बात करें यहाँ पे तो ये आपका भोपाल शहर में है। तो हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम है, भोपाल शहर का एक रेलवे स्टेशन है जो कि पश्चिम मध्य रेलवे का हिस्सा है। और ये जो रेलवे स्टेशन है प्राइवेट भले ही है बट आईएसओ प्रमाणित है, मतलब international organisations for standardisation certificate इसको प्राप्त है, जिसका मुख्यालय जिनेवा में है। और ये जो आपका इसका प्राइवेटाइजेशन हुआ था ये रेल मंत्रालय ने जून 2017 में किया, ठीक है, जून 2017 में इसका प्राइवेटाइजेशन किया जाता है। हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम है। बाकी यहाँ पे अब जैसा कि प्राइवेटाइज हुआ है ये, तो प्राइवेट कंपनी इसको चला रही है जो कि बंसल ग्रुप है, Bansal pathways Habibganj private limited इसका संचालन कर रही है। और आप देख सकते हो ये तो इसका मॉडल है, ठीक है। तो जितना अच्छा यहाँ पे आप यहाँ पे फैसिलिटी मिलेगा उतना ही ज़्यादा खर्चा भी होगा, ठीक है। बाकी इस स्टेशन में शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, फॉरेक्स कियोस्क और भोजनालय जैसी सुविधाएं होंगी। तो कहने का मतलब ये है कि जैसा यहाँ पर रेलवे स्टेशन आपको एयरपोर्ट जैसा दिख रहा है, तो जो इसका चार्ज होगा वो भी उसी तरीके का होगा, ठीक है। बढ़ जाते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, भारतीय रेलवे का व्हील एंड एक्सल प्लांट किस शहर में स्थित है? तो जितने भी फैक्ट्रियाँ हैं, ठीक है, रेलवे से रिलेटेड, वो आपको याद होनी चाहिए। तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है व्हील एंड एक्सल प्लांट ये किस शहर में स्थित है? तो नई दिल्ली, बेंगलुरु, मधेपुरा या फिर चेन्नई। तो ये आपका बेंगलुरु में स्थित है। सो सेकेंड ऑप्शन आपका करेक्ट करेक्ट है। तो भारतीय रेलवे का जो व्हील एंड एक्सल प्लांट है वो आपका बेंगलुरु में है। अगर हम बात करें अन्य अदर और यहाँ पे अगर हम लोग देख लें जो फैक्ट्रियाँ हैं, तो जैसे आपका फेमस सबसे कि इंटीग्रेटेड कोच फैक्ट्री आईसीएफ, ये आपका चेन्नई चेन्नई में है, ठीक है, तमिलनाडु चेन्नई में पेराम्बूर में है ये। और आधुनिक कोच फैक्ट्री जो है ये आपका उत्तर प्रदेश रायबरेली रायबरेली में है, ठीक है। और रेल कोच फैक्ट्री जो आपका है ये आपका कपूरथला पंजाब में है। रेल व्हील प्लांट, देखिए इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं आप लोग, रेल व्हील प्लांट हो गया और एक आपका रेल व्हील फैक्ट्री जो भी आपसे पूछा गया था, ठीक है। ये रेल व्हील प्लांट बोले तो आपको बताना है बेला, ठीक है, बिहार में। और अगर पूछे यहाँ पे रेल व्हील फैक्ट्री तो ये आपका यलहंका बेंगलुरु कर्नाटक में, ठीक है। और वहीं पे जो टीटागढ़ वैगन, ये तो नाम ही से पता चल गया टीटागढ़, लेकिन पश्चिम बंगाल में है ये। और इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव फैक्ट्री ये आपका मधेपुरा बिहार में है। और डीजल लोकोमोटिव फैक्ट्री ये आपका मढ़ौर, मढ़ौरा बिहार में है, ठीक है। और वहीं पे अगर हम बात करें चितरंजन लोकोमोटिव वर्क्स, तो ये आपका आसनसोल पश्चिम बंगाल में है। ये आपका बनारस लोकोमोटिव वर्क्स DLW जिसको बोलते हैं, ये आपका बनारस उत्तर प्रदेश में है। तो ये सारी आपकी फैक्ट्रियां हैं रेलवे से रिलेटेड, ये आपको याद रहने चाहिए, जैसे भी हो सके आप इसको नोट करके जरूर लिखें। अगला जो क्वेश्चन है हमारा कि भारतीय रेलवे का आधिकारिक शुभंकर क्या है, तो काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, सबको पता होगा ये। भाग, बाघ भोलू, घोड़ा भोलू या फिर डॉल्फिन भोलू या फिर हाथी भोलू, तो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है, हाथी भोलू, ठीक है। ये आपका मस्कट ऑफ Indian railway है जिसको आप शुभंकर बोलते हो। तो भोलू या भोलू ट्रेन प्रबंधक गार्ड हाथी भारतीय रेलवे का शुभंकर है। यह शुभंकर एक हाथी को एक हाथ में हरी बत्ती, ठीक है, ग्रीन सिग्नल आप कह सकते हो, एक लैंप लिए हुए आप देख सकते हो, के साथ एक संकेत दीपक पकड़े हुए दिखाता है। इसे 16 अप्रैल 2002 को बेंगलुरु के, बेंगलुरु में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिज़ाइन द्वारा डिज़ाइन किया गया था, ठीक है। तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ डिज़ाइन द्वारा बेंगलुरु में इसको डिज़ाइन किया गया 16 अप्रैल 2002, 2002 आपको ये याद रखना है। बाकी भारतीय रेलवे की 150वीं जो वर्षगांठ मनाया गया था उस टाइम पे इसको चलन में लाया गया, मतलब इसको इसका डिज़ाइन किया गया, इसको दिखाया गया। बाकी ये यह एक प्रतीकात्मक है कि पहले हाथियों का इस्तेमाल कारतूस रखने के लिए किया जाता था, ठीक है, राइट। तो ये आपका जो भोलू, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो the train guard in charge, ठीक है, इसको ट्रेन के गार्ड के रूप में भी जाना जाता है। तो ये आपका मस्कट ऑफ Indian railway है। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, F double S A I द्वारा five star eat right station प्राप्त करने वाला भारतीय रेलवे का तीसरा स्टेशन कौन बना है? तो ईट राइट स्टेशन प्राप्त करने वाला तीसरा जो रेलवे स्टेशन है वो आपका आनंद विहार टर्मिनल बना है, थर्ड नंबर का। इससे पहले अगर बात करें तो मुंबई सेंट्रल, उसके बाद छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस दूसरे नंबर पे। इनको पहले ये ईट राइट स्टेशन मतलब कि F double S A I द्वारा ये आपका ईट राइट स्टेशन पहले नंबर पे मुंबई सेंट्रल को प्राप्त है, उसके बाद छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस को प्राप्त है। तो मुंबई सेंट्रल रेलवे स्टेशन की बात करें BCT और छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस, हालांकि इसका नाम CSMT हो चुका है, ठीक है, छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस के बाद अगर हम बात करें तो ANVT Anand Vihar terminus Bharat का तीसरा भारतीय रेलवे स्टेशन बन गया है जिसे five star eat right station मिला। आनंद विहार टर्मिनल रेलवे स्टेशन जो है ANVT Delhi का पहला five star eat right station eat right station बना, क्योंकि ये अब तो दिल्ली का अगर हम बोले तो ये पहला हो जाएगा, मतलब नॉर्दर्न रेलवे का बोलोगे तो ये पहला हो जाएगा। और अगर हम बात करें तो आनंद विहार टर्मिनल स्टेशन जिसका रखरखाव भारतीय रेलवे स्टेशन विकास निगम लिमिटेड IRSDC द्वारा किया जाता है, जो कि भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण FSSAI द्वारा अनुकरणीय श्रेणी में बानवे प्रतिशत से अधिक के ऑडिट स्कोर के साथ उत्तर रेलवे का पहला ईट राइट स्टेशन घोषित किया गया, ठीक है। तो ये जो है मतलब इसमें जो F double S A I है इसका कोई एक अपना मतलब पैमाना होता है उसमें बानवे प्रतिशत अंक के साथ ये जो नॉर्दर्न रेलवे का Anand Vihar terminal railway station है, ये eat right station five star eat right station प्राप्त करने वाला पहला रेलवे स्टेशन बन गया है और पूरे देश में बात किया जाए तो तीसरा रेलवे स्टेशन बन गया है, राइट। अगला जो क्वेश्चन है हमारा, किस रेलवे जोन ने शेषनाग नाम की भारत की सर्वाधिक लंबी ट्रेन का संचालन किया है? तो किस रेलवे जोन ने किया? हालांकि जो सर्वाधिक लंबी बोला जा रहा है ये दूसरे नंबर की ट्रेन है शेषनाग, ठीक है, लंबी ट्रेनों के मामले में इससे भी लंबी ट्रेन आपकी सुपर वासुकी है, ठीक है। तो यहाँ पे किस ज-, किस जोन के द्वारा इस शेषनाग ट्रेन की संचालन किया गया है? तो दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे या फिर उत्तर रेलवे, पश्चिमी रेलवे या फिर दक्षिण रेलवे। तो ये एक्चुअली आपका बिलासपुर में इसका संचालन किया गया है। बिलासपुर आपका दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे का हेडक्वार्टर है, ठीक है। अगर आप इंडिया के मैप में देखोगे तो ये साउथ हो गया और ये आपका ईस्ट हो गया, तो ये दक्षिण और ये पूर्व, ठीक है, दक्षिण पूर्व और ये इसका सेंट्रल रेलवे बिलासपुर इधर कहीं आपका पड़ जाता है। तो बिलासपुर से इसकी शुरुआत हुई है, ठीक है। यहाँ पे अगर हम बात करें शेषनाग ट्रेन, तो सुपर वासुकी के अलावा शेषनाग ट्रेन एक ऐसी ट्रेन है जो सबसे लंबी ट्रेनों में से एक है। इस ट्रेन की जो लंबाई है लगभग 2.8 किलोमीटर है। कहा जाता है कि यह इतनी लंबी है कि इसे खींचने के लिए चार इंजन की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। और ये जो ट्रेन है ना सुपर वासुकी और शेषनाग, ये मालगाड़ी है, ठीक है, पैसेंजर ट्रेन ये नहीं है, मालगाड़ी है। और यहाँ पे जो सुपर वासुकी ट्रेन है ये भारत की सबसे लंबी ट्रेन है, ठीक है। और ये आपका स्वतंत्रता दिवस की पचहत्तरवीं पचहत्तरवीं जो वर्षगांठ मनाया गया, इस दिन पर इस ट्रेन की शुरुआत हुई थी। इस ट्रेन की खास बात यह है कि ये छः इंजन से चलती है। इस ट्रेन के बारे में यह भी कहा जाता है कि यह ट्रेन लगभग दो सौ पचानवे इसमें डिब्बों को एक साथ जोड़कर लेकर के चलती है, ठीक ठीक है। और इस ट्रेन की जो लंबाई है टोटल वो तीन दशमलव पाँच किलोमीटर है। तो तीन दशमलव पाँच किलोमीटर सुपर वासुकी की लंबाई हो गई। और वहीं पे जो आपका शेषनाग है इसकी जो टोटल लेंथ है वो लगभग 2.8 किलोमीटर है। तो ये पहली लंबी ट्रेन है और ये आपकी दूसरी सबसे लंबी ट्रेन है भारत की। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि Indian Railway Institute of Electrical Engineering dash में स्थित है। तो ये सब चीज़ें मैंने आपको एक जगह पे पहले ही करा रखा है, प्रीवियस ईयर में भी करा रखा है और ये प्रीवियस ईयर में काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट पूछ चुका है। तो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग ये जो आपका है वो नासिक में है, ठीक है। तो थर्ड ऑप्शन यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, राइट। वहीं सिविल इंजीनियरिंग आपका पुणे में है, यहाँ पे मैंने सारे के सारे लगा दिए हैं। जैसे जैसे National Academy of Indian Railway ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, रेलवे स्टाफ कॉलेज ये आपका वडोदरा में है, और Railway Institute of Civil Engineering Pune में है, और Indian Railway Institute of Signal Engineering and Telecommunication Secunderabad में है। वहीं पे Indian Railway Institute Mechanical and Electrical Engineering दोनों मिलाकर के ये जमालपुर में है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग नासिक में है, और Indian Railway Institute of Transport Management ये आपका लखनऊ में है, Indian Railway Institute of Financial Management ये आपका सिकंदराबाद में है, ठीक है। तो ये सब आपके कुछ इंस्टीट्यूट हैं जो कि आपको याद कर लेने हैं, याद रहने चाहिए। अगला क्वेश्चन है हमारा कि हाल ही में भारतीय सेना ने निम्नलिखित में से किस रेल कॉरिडोर पर परीक्षण किया? तो भारतीय सेना ने निम्नलिखित में से किस रेल कॉरिडोर पर परीक्षण किया? तो ये आपका डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर जो डीएफसी है उस पर इन्होंने परीक्षण किया था, ठीक है। यहाँ पे एक्चुअली क्या हुआ, कि भारतीय सेना ने 14 जून 2021 को डीएफसी की प्रभावशीलता को प्रमाणित करते हुए न्यू रेवाड़ी से न्यू फुलेरा तक वाहनों के वाहनों और उपकरणों से भरी एक सैन्य ट्रक को ले जाकर के एक सफल परीक्षण किया। मतलब जो आपका डीएफसी है इसके अंतर्गत जो मालगाड़ियाँ हैं इसमें जो भारतीय सेना है उसने सैन्य उसने क्या किया, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे न्यू रेवाड़ी से न्यू फुलेरा तक वाहनों और उपकरणों से भरी एक सैन्य ट्रेन को ले जाकर के एक सफल परीक्षण किया। मतलब उसमें आप जो ये मालगाड़ी थी इस पर वाहन और उनके कुछ उपकरण लदे हुए थे, ठीक है, उनको ये न्यू रेवाड़ी से न्यू फुलेरा तक ले जाकर के इसका परीक्षण किया, ठीक है। तो डेडिकेटेड जो freight corridor corporation of India limited है, dfccil और भारतीय रेलवे के साथ भारतीय सेना द्वारा जटिल और सिंक्रोनाइज समन्वय सशस्त्र बलों की गतिशीलता क्षमता में उल्लेखनीय वृद्धि करेगा। और ये परीक्षण राष्ट्रीय संसाधनों के अनुकूल और विभिन्न मंत्रालयों और विभागों के बीच सहज तालमेल हासिल करने के लिए संपूर्ण राष्ट्र दृष्टिकोण के हिस्सा थे। सो ये आपके कुछ 20 क्वेश्चन रहे जो कि आपके practice set 8 के हो गए, ठीक है। कल मैंने practice set अपलोड नहीं किया, बट अभी practice set धीरे धीरे और आते रहेंगे, लेकिन बीच में मैं सोच रहा हूँ कुछ और भी सब्जेक्ट यहाँ पे स्टार्ट करने का, ठीक है। तो अभी आपको कुछ और भी सब्जेक्ट देखने को मिलेंगे। तो चलिए फिर ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you, tata, bye bye.